StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज एग्जैक्टली दो साल पूरे होने जा रहे हैं रशिया यूक्रेन वॉर को स्टार्ट हुए। 2022 में इसकी शुरुआत हुई थी और अभी तक ये खत्म नहीं हो पाया है। कब तक चलेगा, क्या होगा, ये सब तो नहीं पता, लेकिन भारत के पर्सपेक्टिव से कल से एक बड़ी खबर सामने आ रही थी। बताया यह जा रहा है कि कई भारतीयों को फोर्सफुली इस वॉर में धकेला जा रहा है। मतलब कई ऐसे भारतीय हैं जिनको गलत तरीके से रशिया की आर्मी में शामिल किया गया और वहां पर यूक्रेन के खिलाफ लड़ाया जा रहा है। ये आप खबर देख सकते हो, Indians trapped in war zone lured with job now fighting for Russia against Ukraine says report. तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे एग्जैक्टली हुआ क्या है, क्योंकि लगातार कुछ कुछ रिपोर्ट आ रही है। कहीं बताया जा रहा है कि तीन लोग फंसे हुए हैं, फिर आ रहा है कि नहीं एक दर्जन से ज्यादा लोग वहां पर फंसे हुए हैं। वो सारा मामला क्या है आपको डिटेल से बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, हमारा नया बैच फाउंडेशन का, यूपीएससी फाउंडेशन का 26 ऑफ February से स्टार्ट हो रहा है। इसके अंदर पूरी तैयारी कराई जाती है, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ। अगर आप प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से अगर कोई बैच लेना चाहते हैं तो हमारा एस I P plus ले सकते हैं। ये आपका प्रीलिम्स क्रैक करने में काफी मदद करेगा। इसको लेने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करिए कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, खबर क्या है। देखो अभी लेटेस्ट खबर द हिंदू न्यूज़पेपर के द्वारा बताया गया है कि तीन और भारतीयों के बारे में पता चला है कि जो रशिया के साथ खड़े हुए हैं। मतलब कि यहां पर तीन ऐसे भारतीय हैं जिनको गलत तरीके से रशिया भेजा गया और फाइनली वहां से लेकर रशिया यूक्रेन के बॉर्डर पर भेजा गया और उसी की वजह से वो यूक्रेन के खिलाफ यहां पर लड़ाई कर रहे हैं। ये ऐसा बताया जा रहा है एटलीस्ट तीन Indians के बारे में, और भी हैं, मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन इसमें देखो इंपॉर्टेंट चीज क्या है। इंपॉर्टेंट यह है कि जब ये रशिया यूक्रेन का वॉर स्टार्ट हो रहा था उसके बाद अगर आप देखोगे तो कई ऐसे भारतीय थे जो वॉलंटियर करना चाहते थे। किसकी तरफ से? यूक्रेन की तरफ से लड़ना, मतलब कि वो यूक्रेन में जाकर रशिया के खिलाफ लड़ना चाहते थे। क्योंकि यहां पर बताया जा रहा था कि एक इंटरनेशनल लीजन जो एक पूरा ग्रुप है वो बनाया जाएगा, तो उसमें ऐसी खबरें आई थी कि भारतीय वॉलंटियर करना चाहते हैं। अब एग्जैक्टली वो लड़ रहे हैं नहीं लड़ रहे हैं ये नहीं पता, लेकिन ये जो खबर है कि वो रशिया जाकर यूक्रेन के खिलाफ लड़ रहे हैं, ये शायद पहली बार इसके बारे में पता चल रहा है और इसीलिए काफी ज्यादा चिंताजनक है। एक्चुअली हुआ क्या है कि यहां पर आपको पता होगा ए I am I am के जो लीडर हैं असदुद्दीन ओवैसी, हैदराबाद से बिलोंग करते हैं, आप सबको पता होगा। उन्होंने कहा कि मेरे पास एक विक्टिम आई, उसकी फैमिली आई और उन्होंने इसके बारे में मुझे बताया, इसी की वजह से मैंने इसको लेकर जो मुद्दा है वो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर के सामने उठाया है। और ये मैं आपको इसके बारे में और बताऊंगा उन्होंने क्या-क्या बेसिकली बोला है। लेकिन आप समझिए, बताया ये जा रहा है कि एक दर्जन से ज्यादा Indians रशिया के अंदर फंसे हुए हैं और वो बैटल फील्ड में हैं, वो भारत वापस आना चाहते हैं। और ये जो विक्टिम्स की हम बात कर रहे हैं ना, ये कई राज्यों से, भारत के अलग-अलग राज्यों से, चाहे उत्तर प्रदेश है, गुजरात है, पंजाब है, जम्मू कश्मीर, कर्नाटका, कई जगह से आपको देखने को मिलेगा। अब क्वेश्चन ये है कि आखिरकार Indians को वहां पर कैसे ले जाया गया? ऐसा तो है नहीं कि कोई यहां पर जोर जबरदस्ती करके उनको किडनैप करके ले गया, ऐसा नहीं है। कैसे ले जाया गया ये काफी इंटरेस्टिंग है जानना। देखो यहां पर मैं आपको बताता हूं, एक 22 साल का लड़का है, तेलंगाना से बिलोंग करता है, और साथ ही साथ तीन और युवक हैं जो कि कर्नाटका के कलबुर्गी से बिलोंग करते हैं। ये चार लोग यहां पर बताया जा रहा है कि इन्होंने वीडियोस वगैरह शूट करके भेजा है, इस तरह के कुछ वीडियोस वगैरह शूट किए गए हैं और यहां पर भेजा है और उन्होंने मदद मांगी है कि प्लीज हमें यहां पर बचा लो, हमें Russia Border पर भेजा जा रहा है, वहां पर लड़ाई करवाया जा रहा है हमसे, जो कि हम नहीं चाहते हैं। यहां पर जो तेलंगाना का यूथ है, बताया जा रहा है कि वो एक कॉम्बैट यूनिफॉर्म में, मतलब कि जो आर्मी का यूनिफॉर्म होता है वो पहनकर उसने वीडियो बनाया और अपने फैमिली को कहा please save us, we are victims of a high tech fraud. मतलब कि उसके साथ एक हाई टेक फ्रॉड हुआ है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन साथ ही साथ यहां पर उसने ये भी बताया कि उसके अलावा भी और भी कई साथी हैं जो कि इस पूरे War Zone के अंदर फंसे हुए हैं। देखो यहां पर मैं आपको बताता हूं कि इन चार लोगों के साथ हुआ क्या था। ये जो चारों Indians की हम बात कर रहे हैं ना, तीन कर्नाटका के कलबुर्गी से और एक तेलंगाना से, ये चार Indians बेसिकली दुबई में काम कर रहे थे और दुबई में उनका कॉन्टैक्ट होता है एक एजेंट से, और वो जो एजेंट है उसने कहा कि अगर आपको एक अच्छा खासा तनख्वाह चाहिए, मतलब कि सैलरी चाहिए, तो मैं आपके लिए एक जॉब बताता हूं रशिया के अंदर, तो अगर आप वहां पर जाओगे तो आपको बहुत अच्छा खासा पैसा मिलेगा। तो क्या होता है कि ये जो चारों Indians हैं वो पिछले साल दुबई से वापस आ जाते हैं भारत। भारत आने के बाद ये जाते हैं रशिया, कैसे? चेन्नई के थ्रू। चेन्नई से वो फ्लाइट पकड़ते हैं अगले महीने दिसंबर में, और वो चले जाते हैं रशिया और विजिटर वीजा पर वो जाते हैं। मतलब कि वो ऐसा नहीं है कि काम के विजिटर जो वीजा होता है उसके बेसिस पर वो रशिया चले जाते हैं। फिर यहां पर सोर्सेज के माध्यम से यह बताया जा रहा है कि ये जो यूथ हैं इनको अच्छा खासा सैलरी का वादा किया गया था, दो लाख रुपए पर महीना इनको बोला गया था कि आपको ये मिलेगा और आपको आपका जो काम है वो बेसिकली सिक्योरिटी पर्सनल का होगा। मतलब कि जो बिल्डिंग्स वगैरह होती हैं, कई सारे जो सिक्योरिटी पर्सनल्स वगैरह होते हैं, उस तरह का काम आपका होगा, हेल्पर का काम होगा और इसके लिए आपको दो लाख रुपए पर महीने दिए जाएंगे। तो यहां पर जो यूथ है, ये जो चारों Indians थे, इनको लगा कि अच्छी अपॉर्चुनिटी, हमें इसका फायदा उठाना चाहिए। इनफैक्ट यहां पर मैं आपको ये भी बता दूं, जो एजेंट है जिसने ये पूरा प्लानिंग किया वो साढ़े तीन लाख रुपए इनसे लिया भी है जॉब दिलाने के लिए। सोचिए, उल्टा इनसे साढ़े तीन तीन लाख रुपए, एक एक पर्सन से साढ़े तीन लाख, चारों से नहीं, एक एक पर्सन से, मतलब आप समझिए चौदह लाख रुपए के आसपास हो गया। ये इनसे वो एजेंट लिया है और उसने कहा कि मैं आपको रशिया में जॉब दिलवाऊंगा। अब यहां पर जो फैमिलीज हैं इन चारों यूथ की, उनको ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इसके अंदर जो वैगनर ग्रुप है वो इसके अंदर शामिल हो सकता है। अगर आपको पता हो, वैगनर ग्रुप ये बेसिकली रशिया की जो आर्मी है ना उनके साथ साथ लड़ रहे हैं यूक्रेन के खिलाफ। और वैगनर ग्रुप वो वही ग्रुप है, आपको याद होगा बीच में पिछले साल खबर आई थी कि वो तख्ता पलट करने जा रहे हैं कुछ पुतिन के खिलाफ, ऐसा खबरें आ रही थी। उसको खत्म कर दिया गया, पुतिन ने इसको हटा दिया, उसके जो वैगनर ग्रुप के चीफ थे उनको वापस भेज दिया, तो वो सब कुछ देखने को मिल रहा था। लेकिन इसके अलावा भी आप देखोगे तो उत्तर प्रदेश से भी एक ऐसा विक्टिम है जिसने इसके बारे में बताया। वहां पर उसने विक्टिम ने बताया है कि उसको भी इसी प्रकार से जो है ट्रिक करके गलत तरीके से जो एजेंट है उसने उसको War Zone में भेज दिया। यहां पर ये बीस ट्वेंटीज में है उसकी उम्र जो है, जो हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश से। उसके साथ साथ यहां पर दो और लोग हैं जिनको बेसिक जो ट्रेनिंग होती है ना वेपन्स की, वो रशिया के द्वारा दिया गया, रशियन आर्मी के द्वारा दिया गया, और फिर वहां से उनको बॉर्डर पर ले जाया गया। बेसिकली अगर आप देखोगे रशिया यूक्रेन का जो बॉर्डर है ये डोनबास रीजन हो गया, आपको पता होगा, और रशिया के अंदर ये बॉर्डर के पास ही यहां पर एक जगह आता है रोस्तोव ऑन डॉन, वहां पर इन तीनों को यहां पर भेजा गया और वहीं पर से इनको लड़ाया जा रहा है, मतलब बैटल फील्ड में एक तरह से भेज दिया गया है। और ये आप देख सकते हो यहां पर जो यूपी का युवक है उसने कहा कि नवंबर 2023 में मैं वहां पर आया था, हमसे यहां पर कॉन्ट्रैक्ट साइन कराया गया था, लेकिन जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया था वो बेसिकली सिक्योरिटी हेल्पर के लिए था, हमें यह नहीं बोला गया था कि हम आपको बैटल फील्ड में भेजेंगे। और साथ ही साथ उसको वादा किया गया था कि हर साल आपको, हर महीने आपको 1.95 लाख रुपए सैलरी दिया जाएगा और हर महीने करीब पचास हजार रुपए बोनस मिलेगा, मतलब ढाई लाख रुपए आपको हर महीने ऑलमोस्ट मिल जाएंगे। तो उसका कहना है कि देखिए पिछले दो महीने से मुझे सिर्फ पचास पचास हजार का बोनस मिला है, इसके अलावा कोई भी रुपए मुझे नहीं दिए गए हैं। अब देखिए यहां पर जो इस तरह के काम कर रहा है, जिस एजेंट की हम बात कर रहे हैं जो गलत तरीके से भारतीयों को वहां पर भेज रहा है बैटल फील्ड में, यहां पर एक पर्टिकुलर नाम सामने आया है जिसका नाम है फैसल खान। फैसल खान बेसिकली अगर आप देखोगे तो ये यूट्यूब चैनल चलाता है और बाबा व्लॉग करके, ठीक है, यूट्यूब चैनल चलाता है। आ, वो बताया जा रहा है कि कई सारे वीडियोस वगैरह वो डालता रहता है यूट्यूब चैनल पे और लोगों को लुभाता रहता है कि आपको अगर इस देश में काम चाहिए तो मेरे पास काम है, आपको दूसरे वाले देश में काम चाहिए तो मेरे पास काम है, आप मेरे पास आओ और मैं आपको काम दिलाऊंगा। और बताया गया कि यहाँ पर जो यूपी वाला जो यूथ है वो इसी फैसल खान के चक्कर में आ गया और उसी की वजह से यहां पर फाइनली उसको बैटल फील्ड में भेज दिया गया, वो फंस गया इस पूरे चक्कर में। इनफैक्ट उत्तर प्रदेश वाला जो युवक है उसने ये भी बताया कि उसको बुलेट भी सहनी पड़ी है कई बार, और यहां पर गन पॉइंट पर उसको जबरदस्ती वहां पर फाइट कराया जा रहा है रशिया के अंदर। इसके अलावा जम्मू कश्मीर का भी एक रेसिडेंट है, उसने बताया कि मैं जब वहां पर पहुंचा रशिया में, रशिया के बॉर्डर से मैंने एक मेल भी किया था, मैंने इंडियन एम्बेसी को कॉल भी करने की कोशिश की जो मॉस्को के अंदर है रशिया में, लेकिन मुझे यहां पर कोई अभी तक रिस्पॉन्स नहीं मिल पाया। इस तरह की चीजें आई हैं। देखो एक तो ये वाला बात हो गया कि गलत तरीके से भेजा जा रहा है, लेकिन इसके अलावा भी अगर आप देखोगे यहां पर मैं आपको बता दूं, इंडियन ओरिजिन ऑफिशियल जो वर्क कर रहे हैं रशियन मिलिट्री ऑफ डिफेंस के साथ, वहां पर उन्होंने बताया है कि जो इंडियन ओरिजिन ऑफिशियल हैं कि करीब 100 के आसपास जो Indians हैं उनको हायर किया गया है रशियन आर्मी के द्वारा। लेकिन ध्यान रखिएगा, ये हायर जो किया गया है सौ से ज्यादा लोगों को, ये कोई ये कोई आर्मी के लिए नहीं भेजे जा रहे हैं। यहां पर जो सौ से ज्यादा Indians को हायर किया गया है डायरेक्टली रशियन आर्मी के द्वारा, ये बेसिकली बोला गया कि आप आर्मी सिक्योरिटी हेल्पर के तौर पर जाओगे, वहां पर आपको जो है कुछ काम वगैरह करने के लिए दिया जाएगा। अब देखो इसमें होता क्या है ना कि जिस पर्सन के लिए वो काम कर रहे हैं, मान लो अगर वो बॉर्डर पर गए, उनको बोला गया कि आपको डायरेक्टली लड़ना नहीं है, लेकिन अल्टीमेटली क्या होगा, उनका जो जो भी सीनियर होगा जो उसको कमांड कर रहा होगा, वो जो जो भी ऑर्डर देगा उसको वो मानना पड़ता है। वो कह देगा, मतलब वो कहेगा कि आपको मेरा सामान उठाना है तो आप पोर्टर की तरह आप उसका सामान उठाओगे। अगर आप वो बोल देगा कि नहीं आप जाओ, आप आपको बैटल फील्ड में तुरंत जाकर बंदूक उठानी है और आपको शूट करना है, तो वो भी करना पड़ेगा। तो कुछ भी करना पड़ सकता है इस तरह की चीज़ों में, तो काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है। I don't know कैसे यहाँ पर, मतलब स्टिल देखो रुपए वगैरह दिए जा रहे हैं, लेकिन स्टिल यहाँ पर जो लोग हैं इस तरह की चीज़ों में आ जाते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा चिंताजनक बात है। इनफैक्ट बताया ये भी जाता है कि रशियन आर्मी ने जब यहाँ पर इतने सारे लोगों को हायर किया तो उनके कई सारे टेस्ट वगैरह कराए गए थे, और साथ ही साथ यहाँ पर यह भी चेक किया गया था कि कोई वो स्पाई वगैरह तो नहीं है, पूरा बैकग्राउंड चेक, ये सारी चीज़ें इस तरह की चल रही हैं इस समय, ठीक है। अब देखते हैं इसको लेकर क्या होता है, लेकिन अगेन यहाँ पर आप देख सकते हो जो अवसुद्दीन अवसुद्दीन ओवैसी हैं, उन्होंने इसके बारे में यहाँ पर लिखा है एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर साहब को, एस जयशंकर साहब, और जो इंडियन एम्बेसी है मॉस्को में, और यहाँ पर उनसे गुहार की है कि कई सारे जो अनएम्प्लॉयड यूथ है तेलंगाना, गुजरात, कर्नाटका, जम्मू कश्मीर से, उन्होंने मेरे से कांटेक्ट किया था और वो वहां पर फंस गए हैं, आप प्लीज उनको वहां से छुड़ाइए, ऐसा उनके द्वारा बोला गया है। तो लेट्स सी आगे क्या होता है इन सारी चीजों को लेकर, बट हो बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको जो भी इस समय सिचुएशन चल रहा है, जो इसके बारे में खबर आ रही थी, वो आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं यहां पर एक पर्टिकुलर लाइन है that is Mannerheim line, it separates which of the following two neighbours? कौन से दो देशों को ये लाइन सेपरेट करती है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।